हाय दोस्तों, मैं हूं आपका फ्रेंड Namish Nigotia Advocate और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Legal Advice For Every One. दोस्तों, चेक के केस में सजा का क्या प्रावधान है, किस प्रकार सजा से बचा जा सकता है, सुप्रीम कोर्ट का वो कौन सा जजमेंट है जिसके आधार पर अब आपको, यदि आप मजिस्ट्रेट साहब के आदेश की अनुपालना कर चेक का अमाउंट जमा करवा देते हैं और इंटरेस्ट और कंपनसेशन की राशि जमा करवा देते हैं तो आपको सजा नहीं होगी, जेल नहीं जाना पड़ेगा। यह जजमेंट आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इससे पहले मैं निवेदन करूं कि यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और यदि मेरा वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिए। दोस्तों, section 138 of the negotiable instrument act के बारे में हम पहले थोड़ा सा जानेंगे सुप्रीम कोर्ट के उस जजमेंट को जानने से पहले। तो सेक्शन 138 नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में क्या है कि एक व्यक्ति किसी लॉफुल डेप्ट और लायबिलिटी के कारण किसी को चेक इशू करता है और यदि वो चेक डिसऑनर हो जाता है तो जिस व्यक्ति ने चेक इशू किया है उसको 2 वर्ष तक की सजा हो सकती है और उसको चेक राशि से दुगुना जुर्माना देना पड़ सकता है। ये original section 138 negotiable instrument act का मूल भावना है। अब इसके बाद इसमें नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में एक्ट में अमेंडमेंट हुआ और सेक्शन 143 इंसर्ट किया गया। सेक्शन 143 में ये बताया गया कि ये केस एक समरी ट्रायल के रूप में लड़ा जा सकता है और यदि मजिस्ट्रेट चाहे तो इसमें <clears throat> प्रत्येक केस के अनुसार अपने डिस्क्रिप्शन में 1 साल तक की भी सजा दे सकता है और ये लॉफुल होगी। अब इसके बाद क्या हुआ कि 138 केसेस का देश में फ्लड आने लगा तो एक लॉ कमीशन एस्टेब्लिश हुआ और उसने 213 लॉ कमीशन ने अपनी रिपोर्ट दी। उस रिपोर्ट में बताया गया कि देश में एक 1.8 करोड़ केसेस पेंडिंग हैं और इसमें 20% केसेस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट के हैं। अभी बहुत ज़्यादा जब बिजनेस ट्रांजैक्शन होते हैं और चेक डिसऑनर होते हैं तो इन केसेस का फ्लड आ गया पूरे देश में। अब इसके बाद इन सबको कंसिडर करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण जजमेंट दिया। ये रिपोर्ट हुआ 2018 1 SCC page number 560 में। केस का नाम है meters and instruments private limited versus Kanchan Mehta. <clears throat> मैं इस केस के महत्वपूर्ण पहलुओं को बताने से पहले मैं इस केस के कुछ फैक्ट्स और बैकग्राउंड्स आपको बताना चाहता हूं। कंचन मेहता इसमें कंप्लेनेंट थी। उन्होंने meters and instruments private limited ने कंचन मेहता को एक चेक दिया और वो चेक डिसऑनर हो गया।
ट्रायल कोर्ट में ट्रायल चली। Section 147 of the negotiable instrument act के तहत एक्यूज्ड ने एप्लीकेशन लगाई और एप्लीकेशन में यह निवेदन किया कि हम चेक का अमाउंट जमा करवाने को तैयार हैं और इस केस को कंपाउंड कर दिया जाए, हमारे अपराध को शमन कर दिया जाए और ट्रायल को समाप्त कर दी जाए और चेक का अमाउंट हम परिवादी या कंप्लेनेंट को देने के लिए तैयार हैं। कोर्ट ने कंप्लेनेंट से पूछा, कंप्लेनेंट ने ऑफेंस को कंपाउंड करने से मना कर दिया, कहा कि नहीं मैं चेक राशि लेने को तैयार नहीं हूं। इसके बाद कोर्ट ने उस एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया। ये केस ऑनरेबल हाई कोर्ट गया। हाई कोर्ट ने भी इंटरफेरेंस नहीं करी, कहा कि कोई भी अपराध कंपाउंड तभी हो सकता है जब जिसके साथ अपराध कारित हुआ हो वो भी राजीनामा करने को तैयार हो। जब यहां पर परिवादी ने राजीनामा करने से मना कर दिया तो मजिस्ट्रेट कोर्ट के पास या हाई कोर्ट के पास के कोई ऐसी बात या पावर नहीं थी जिससे वो किसी को कंपेल कर सके कि आपको राजीनामा करना ही पड़ेगा और केस कंपाउंड करने का ऑर्डर कर सके और अभियुक्त को माफ किया जा सके। ये केस ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में गया। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने सारे पहलुओं को कंसिडर करते हुए ये बहुत महत्वपूर्ण जजमेंट दिया जिसका नाम है meters and instruments private limited versus Kanchan Mehta. 2017 में ये जजमेंट दिया। 2018 1 SCC page number 560 पर ये पब्लिश हुआ और बहुत सारी लॉ बुक्स में भी ये लॉ जर्नल्स में भी ये जजमेंट पब्लिश हुआ। इस जजमेंट ने आमूलचूल परिवर्तन कर दिया और केस का एडजुडिकेशन की पावर्स अब ऑनरेबल मजिस्ट्रेट साहब के हाथ में दे दी। चाहे परिवादी मना करे, लेकिन यदि वो जज साहब संतुष्ट हैं और अभियुक्त चेक की राशि, इंटरेस्ट और हर्जे खर्चे का अमाउंट देने के लिए तैयार है तो मजिस्ट्रेट को बहुत सारी पावर्स दी। वो पावर्स क्या है वो हम वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले ये बताया इस जजमेंट में कि 138 नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट का अपराध प्राइमरीली एक सिविल रॉन्ग है। मतलब इसका मूल उद्देश्य ये है कि वो सिविल रॉन्ग है, कोई व्यापारिक ट्रांजैक्शन के कारण चेक दिया जाता है और ये अपराध की श्रेणी में न आकर के मुख्य प्राइमरी रूप से ये सिविल रॉन्ग है और इसका मुख्य उद्देश्य है पैसा दिलवाना। पर इसको अपराध इसलिए बनाया गया ताकि वो उस डर के मारे चेक को डिसऑनर ना करे और उसका पैसा परिवादी को दे सके। इसके बाद एक और मुख्य बात ये कही, वो ये कही कि यदि कोर्ट के आदेशानुसार एक्यूज्ड चेक अमाउंट, इंटरेस्ट और पेनल्टीज देने के लिए तैयार है तो कोई रीजन नहीं है कि एक्यूज को सजा दी जाए। इसके बाद एक और मुख्य बात ये कही कि यदि एक्यूज्ड प्राइमरी स्टेज पर एप्लीकेशन लगाता है कंपाउंड करने के लिए केस को और पैसा देने की रिक्वेस्ट करता है तो ये काम प्राइमरी स्टेज पर ही हो जाना चाहिए। परंतु यदि कोर्ट की पावर से कि एक्यूज यदि लेटर स्टेज पर भी एप्लीकेशन लगाता है और ये रिक्वेस्ट करता है कि मैं अब चेक का अमाउंट देने के लिए तैयार हूं, मेरे अपराध को क्षमा कर दीजिए, तो ये कोर्ट की पावर है कि किसी भी स्टेज पर, फाइनल आर्ग्यूमेंट की स्टेज पर भी वो केस को कंपाउंड कर सकता है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। इसके बाद एक और बात बताई गई, वो सबसे महत्वपूर्ण ये है जो कि इस केस में हुआ। अब परिवादी से पूछने की आवश्यकता नहीं है, ये कोर्ट का सेटिस्फेक्शन है, यदि कोर्ट का डिस्क्रिशन है कि वो केस को कंपाउंड कर सकता है बिना पार्टीज की सहमति के, यदि accused cheque amount, interest amount, हर्जा खर्चा, लिटिगेशन कोर्ट, कोर्ट के डिस्क्रिशन के अनुसार देने के लिए तैयार है, तो वो किसी भी स्टेज पर बिना कंप्लेनेंट से पूछे या बिना कंप्लेनेंट की रजामंदी के कोर्ट का डिस्क्रिशन है कि वो केस को कंपाउंड कर सकता है, ऑफेंस को कंपाउंड कर सकता है, केस को समाप्त कर सकता है और एक्यूज को बरी कर सकता है। अब एक और महत्वपूर्ण बात इस जजमेंट में कही गई कि प्रोसीजर नॉर्मली समरी प्रोसीजर होना चाहिए, जैसा कि 143 की भी भावना ये है कि ये नॉर्मली समरी प्रोसीजर होना चाहिए और इसमें स्ट्रिक्ट रूल्स सीआरपीसी के एप्लीकेबल नहीं होने चाहिए। इसके बाद एक और बात कही गई कि एफिडेविट्स पहले, अ, जो कि ऑरल रिकॉर्ड की जाती थी एविडेंस, अब ये कहा गया कि एविडेंस एफिडेविट के रूप में दे दिया जाए। एफिडेविट एक ही और वो सभी पर्पस के लिए, चाहे वो इंक्वायरी हो, ट्रायल हो, उन सभी पर्पस के लिए एविडेंस के लिए वो एफिडेविट पर्याप्त माना जाए और जो भी रिटर्न डॉक्यूमेंट्स हैं उसके आधार पर और एफिडेविट के आधार पर ये एक सफिशिएंट एविडेंस मानी जाए। इसके बाद एक और बड़ी महत्वपूर्ण व्यवस्था दी गई इस जजमेंट में कि कंप्लेनेंट अपने बैंक अकाउंट का डिस्क्रिप्शन अपनी परिवाद पत्र में जब केस पेश करेगा तो वो देगा, और यदि संभव हो तो वह एक्यूज्ड का ईमेल आईडी भी देगा। अब यदि कंप्लेनेंट के पास उपलब्ध नहीं है तो ये उस बैंक की ड्यूटी होगी जिस बैंक ने चेक डिसऑनर करके कंप्लेनेंट को दिया है, जो एक्यूज्ड की बैंक है, वो एक्यूज्ड का ईमेल आईडी को डिस्क्लोज करे। इसके बाद कोर्ट समरी ट्रायल के रूप में ट्राई करने के लिए जो समन्स इश्यू करेगा उसमें वो चेक का अमाउंट मेंशन कर सकता है। ये बड़ा महत्वपूर्ण है कि कोर्ट जो समन इश्यू करेगा उसमें चेक का अमाउंट और उसको जो भी लगता है कि ये इंटरेस्ट या ये हर्जा खर्चा होना चाहिए तो वो एक्यूज को वो समन इश्यू करेगा। और यदि एक्यूज्ड वो अमाउंट जमा कराने के लिए कंप्लेनेंट के बैंक अकाउंट में तैयार है तो एक्यूज को ट्रायल लड़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी यदि वो कोर्ट के समन्स की, कोर्ट के ऑर्डर्स की कंप्लायंस प्राइमरी स्टेज पर ही कर देगा तो। यद्यपि इस भावना की अनुपालना अभी भी भारतीय न्यायालयों में नहीं हो पा रही है, लेकिन ये बड़ा महत्वपूर्ण है कि यदि कोर्ट इस तरह का समन इश्यू करे, उसमें चेक का अमाउंट और इंटरेस्ट और पेनल्टीज लिख दे कि साहब इस इतनी राशि आप जो है हर्जे खर्चे के रूप में, इतनी ब्याज के रूप में और इतनी चेक के रूप में परिवादी को अदा कर दीजिए, और एक्यूज्ड कोर्ट के सेटिस्फेक्शन के अनुसार समन में जो राशि अंकित की गई है वो राशि प्रारंभिक स्तर पर ही अदा कर दे, तो एक्यूज को आकर के जमानत करवाने की, पूरा केस लड़ने की और कई साल केस चलाने की आवश्यकता ही नहीं है। तो ये बड़ी महत्वपूर्ण जजमेंट इस ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने, हमारे देश के ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने दिया और इसके आधार पर आप एक्यूज किसी भी स्तर पर माननीय न्यायालय के आदेश की पालना के अनुसार चेक राशि, इंटरेस्ट और हर्जा खर्चा जमा कराए तो उसको जेल नहीं जाना पड़ेगा। धन्यवाद। Thank you friends.